किसी कोई कोई लोगों का रहता है कि क्या क्लर्क का देंगे, पहले पीओ का ये लगा करके देखते।
पहले आप वहाँ कॉन्फिडेंस ले लो, फिर आपको लाइक एक सीढ़ी जब चढ़ोगे उसके बाद दूसरी पे कदम रख पाओगे, you mean to say.
हाँ हाँ। उससे अच्छा आप आरआरबी क्लर्क से शुरुआत करो, आरआरबी क्लर्क के पजल वगैरह लगाना चालू करो। फिर उसके बाद IBPS clerk, SBI clerk, थोड़ा थोड़ा डिफिकल्टी लेवल जैसे बढ़ते रहता है। ibps po के लगाओ, फिर ibps po में आपकी थोड़ी टाइमिंग, मैं शुरुआत किया तो मेरे 20 मिनट में 10 या 12 मार्क ही आते थे। धीरे धीरे 15, 18, 20, फिर 25, 25 के।
वो लेवल बढ़ता रहता है। हेलो एवरीवन, हाय। तो आज हमारे साथ हैं Toshir Nandkishor Shinde ji and welcome you Toshir ji. How are you, कैसे हैं आप?
I am well ma'am, thank you.
कैसा लग रहा है आपको इतने सारे एग्जाम? सबसे पहले मैं तोशिर के बारे में कुछ बातें बता दूं। इन्होंने IBPS clerk, IBPS PO दोनों निकाले हैं। उसके अलावा दो PSUs, MSTC main का इंटरव्यू रहता है, जीडी हो गया है, एक PSU और इन्होंने एग्जाम क्लियर किया है। तो बहुत सारी अचीवमेंट है तोशिर की and still the things are counting, I think, right? You will be going forward after that,
Yes ma'am.
right? तो तोशिर ने PO निकाला है, IBPS PO निकाला है एंड बैंक ऑफ महाराष्ट्र इन्हें मिला है एंड IBPS clerk में इन्हें इंडियन बैंक मिला है। So again, many many congratulations for all the exams that you have cleared and many more to come, right?
Yes ma'am, thank you ma'am.
तो तोशिर थोड़ा बताइए, अपने बारे में बताइए कि कैसे आपने प्रिपरेशन स्टार्ट की, कैसे लाइक चीजें स्टार्ट हुई, ग्रेजुएशन जब आपने की तो किस स्ट्रीम में आपने ग्रेजुएशन की?
मैम मेरा ग्रेजुएशन सिविल इंजीनियरिंग में हुआ है, नागपुर से, केडीके कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से। फिर 2018 में, फिर उसके बाद मैंने एमपीएससी सिविल इंजीनियरिंग की एग्ज़ाम जो होती है उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट की थी। तो वो मेंस उसका 2020 में मैंने दिया था, लेकिन मेरा क्लियर नहीं हुआ था। और उसी टाइम पे कोरोना लग गया था और उसके बाद उसकी वैकेंसी कुछ आने का ऐसा था नहीं कि उसकी वैकेंसी आएंगी। तो मैंने फिर banking की तरफ अपना फोकस शिफ्ट किया। फिर उसके बाद banking की प्रिपरेशन करते करते, जैसे banking का जो सिलेबस रहता है और बहुत से पीएसयू का भी सिलेबस, जब एग्जाम होती है तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग और इंग्लिश सिमिलर टाइप का रहता है। कि जैसे एमएसटीसी वगैरह की बात करें तो उसमें ऑपरेशंस वगैरह के थोड़े सब्जेक्ट और से जुड़ते हैं। तो एक banking एग्जाम एक बेसिक बेसिक आपके क्लियर कर देता है कि वो एग्जाम अगर आपने पढ़ाई की हो एग्जाम की, तो आप दूसरे एग्जाम भी दे सकते हो। Yes ma'am.
फिर जैसे आपने कहा आपने 18 में एक तो इंजीनियरिंग की, इंजीनियरिंग के बाद Generally लोग होते हैं कि जॉब एंड ऑल मिल जाए या अगर स्विच करते हैं तो they think कि कुछ ऐसा हो जिसमें banking में जैसे मैथमेटिक्स है तो people are more like they are more inclined to that, ठीक है।
Yes ma'am.
बट आप एमपीएससी आपने चूज किया, right?
Public service commission. Yes ma'am.
आपने यूपीएससी,
उसमें सिविल इंजीनियरिंग सिविल इंजीनियरिंग का जो सर एग्जाम निकलती है, जो पीडब्ल्यूडी वगैरह में जो वैकेंसी निकलती है, उसकी मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट की थी तब। लेकिन उसमें मेरा अनफॉर्चुनेटली हुआ नहीं। तो उसमें प्रोसेस 3-3 4-4 साल तक मतलब मैम वो देते भी नहीं है मतलब।
वो चीज़ चलती थी, प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है।
हाँ, प्रोसेस थोड़ा लंबा होता है। और ये banking में एक ऐसा रहता है कि मतलब इनका प्रोसेस, हाँ, अपने को पता है कि 1 अप्रैल तक मतलब रिजल्ट क्या है, तो इसलिए ये। और एसबीआई का तो जल्दी जल्दी आते ही रहता है, जो भी पीएसयू होती है उनका भी मतलब result at most 2 to 3 months में आ ही जाता है। तो इसलिए इसके तरफ स्विच करना मेरे को सही लगा उस समय।
तो आपका राइट टाइम पे आपने you can say आपने राइट डिसीजन लिया। तो बच्चे जो Let's say engineering जैसे आपने किया एंड they are preparing, तो आप क्या एडवाइस करना चाहेंगे कि कितने टाइम में अगर लाइक से उन्होंने इंजीनियरिंग करने के बाद आप ही की तरह यूपीएससी या किसी स्टेट पीसीएस एग्जाम को वो देने का सोच रहे हैं, तो कितना अटेम्प्ट वो करें या कितना वो ट्राई करें और उसके बाद उन्हें स्विच करना चाहिए?
हाँ, yes ma'am.
और जैसे आपने स्विच किया, हम देख सकते हैं वो डिसीजन आपका बहुत बढ़िया था, because अगर आप और 2-1 साल 3 साल उसी चीज़ के लिए लगे रहते, let's say वो मिलती एंड let's say अगर वो नहीं मिलती तो you wouldn't be here right now, right, जहाँ पे अभी आप हैं।
हाँ, yes
तो your decision was good.
ma'am.
आपने जो ट्रांजिशन लिया होगा, जैसे जब आपने या यूपीएससी या पीसीएस जिसकी भी बात करें हम, तो वहाँ पे सिलेबस एंड चीज़ें अलग होती हैं।
Yes ma'am.
यहाँ पे banking में हम मेनली दो चीज़ें जो बच्चे करते हैं, स्टार्ट करते हैं prepare, that is your quant and that is your reasoning, ठीक है। इंग्लिश कुछ लोगों को आती है, कुछ लोग उसको पढ़ते हैं, राइट, जीके सबको पढ़नी पड़ती है। तो कैसे जब वो Switch हुआ तो एक थ्योरेटिकल चीज़ों से हिस्ट्री पॉलिटी को छोड़ के जब आपको बिल्कुल क्वांट और रीजनिंग में आना पड़ा, तो वो ट्रांजिशन कितना स्मूथ था या नहीं था, या जब आपने प्रिपेयर किया तो कैसे था और बच्चों को कैसे करना चाहिए?
Yes ma'am. मैम, ये तो प्रीलिम्स लेवल पे तो तीन चीजें होती है उसमें कि इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। इंजीनियरिंग के बाद जो मेनली बच्चे क्या सोचते हैं कि मैं एक तो एमपीएससी या पीसीएस की जो भी सिविल इंजीनियरिंग की एक वैकेंसी हो या आईईएस की वैकेंसी हो, उन पे उनका फोकस रहता है या गेट पे फोकस रहता है। मैंने भी गेट दिया था, मेरा गेट क्लियर हुआ था, लेकिन उतना स्कोर नहीं आता कि मेरे को उसमें जॉब मिले। तो होता क्या है कि अगर आईईएस का तो चलो ठीक है कि मतलब 1-1.5 साल में उनका पूरा हो जाता है, लेकिन पीसीएस में 3-3 4-4 साल बच्चों को वेट करना पड़ता है। अगर आपका एक या दो अटेम्प्ट में नहीं होता है तो मेरा एक सजेशन रहेगा बच्चों को, जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, फ्रेंड्स को मेरे, कि अगर आपसे नहीं, आपका दो अटेम्प्ट में नहीं हो रहा है तो आप इस एसएससी banking के तरफ स्विच करें, क्योंकि एक तो इंजीनियर जो लड़के रहते हैं या लड़कियां रहती है, उनका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मेरे हिसाब से अच्छा ही रहता है। तो उनको सिर्फ फोकस रीजनिंग और इंग्लिश में ही मतलब ज़्यादा फोकस उनका होना चाहिए। तो उस समय वो एक ये सोर्स जैसे हिंदू के एडिटोरियल रहते हैं, उससे वो स्टार्ट कर सकते हैं 5-5 10-10 मिनट निकाल करके रोज रोज। फिर जैसे बैंकिंग का एक एसएससी का तो ग्रामर वगैरह उसमें बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर जब अपन बैंकिंग की बात करेंगे तो उसमें जब पार्ट्स ऑफ स्पीच जो रहती है, एक नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव वगैरह, अगर उसमें उन्होंने फोकस किया तो उनके ग्रामर के वही से 5 मार्क निकल सकते हैं मेरे हिसाब से, क्योंकि प्रीलिम्स में 5 मार्क के क्वेश्चन उनके एरर एरर से रिलेटेड रहते हैं। फिर कॉम्प्रहेंशन, सबसे महत्वपूर्ण इसमें ये है कि आप एक अच्छी मॉक ले ले, पहले अपना बेसिक कवर करे, मॉक ले, मॉक में पहले सेक्शनल दे, पहले फ्री की मॉक्स दे जो 20-20 मार्क की रहती है, फिर सेक्शनल दे और फिर उसके बाद 100 मार्क्स की एक मॉक दे करके देखे, तो उनको एक रफ आइडिया आ जाएगा। और उससे भी पहले मैं ये बोलूंगा कि आप पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 3-4 साल के देख ले और उसका पैटर्न पहले अच्छे से देख ले कि उसमें असल में वो क्वेश्चन किस टाइप के पूछ रहे हैं।
जब आपने प्रिपेयर किया तो आपने कैसे अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट किया, और क्या इनिशियल जैसे आपने बताया 18 में आपका हुआ, then 2020 में आपने सोचा बैंकिंग कर लूँ, तो 2020 से now it's 2024, तो कैसे इनिशियल फेज में आपने बहुत हर्डल्स फेस की होंगी? प्री निकाला होगा, कई बार प्री नहीं निकलता, कई बार मेंस नहीं निकलता, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो जब आपने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की तो वो कैसे की? जब आप सब्जेक्ट्स टैकल करते थे तो पर सब्जेक्ट को कैसे टैकल करते थे? एक बार बच्चों के साथ हम वो शेयर करना चाहते हैं ताकि उन्हें भी हेल्प मिले।
यस मैम, जैसे एमपीएससी मेंस जब मैं 2020 में फेल हुआ तो थोड़ा डिप्रेशन टाइप हो गया था कि मेरा पेपर तो उतना अच्छा गया था लेकिन कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा आ गया था उसमें, तो थोड़ा लगा कि यार मतलब छूट गया। फिर मेरा दोस्त बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहा था, तो मैंने उससे पूछा कि क्या कर सकते हैं, तो उसने मुझे यही एडवाइस की थी कि सबसे पहले तू अपना previous year question paper download कर ले, जो भी 4-4 5-5 साल के रहते हैं। मैंने देखा, एक पैटर्न देखा उसमें कि ठीक है, पहले 15-20 मार्क के तो पजल ही आते हैं और बाकी के क्वेश्चंस जो रहते हैं रीजनिंग में, बाकी के क्वेश्चन जैसे ब्लड रिलेशन हो गया, distance, direction, syllogism, inequality, English में जैसे कॉम्प्रहेंशन के 15 से 20 मार्क के रहते हैं, वो भी 15 मार्क का रहता है, बाकी अपना फिलर्स रहते हैं, स्पेलिंग एरर्स के 5 क्वेश्चन रहते हैं प्रीलिम्स में। तो ऐसे में इंग्लिश रहता है। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपके क्लर्क के प्रीलिम्स में तो कम से कम 10-15 मार्क के तो सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चन ही आ जाते हैं उसमें। तो उसमें क्लर्क में तो उतना टेंशन नहीं रहता। फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के भी उसमें 5 क्वेश्चन रहते हैं।
पीओ के इसमें अभी थोड़ा उन्होंने थोड़े चेंजेस कर रहे हो। जैसे पहले समझ लो कि सिलोगिज्म के 5 क्वेश्चन और इनइक्वलिटी के 5 क्वेश्चन तो उनके फेवरेट थे कि ये 10 मार्क तो अपने कहीं नहीं जाएंगे, ऐसा लगता था पहले, मुझे भी लगता था।
अब वो बहुत चेंजेस काफी लेवल में भी है, सब चीजों में उन्होंने।
हाँ अभी, हाँ कभी कभी अभी ऐसा हो रहा है कि सिलोगिज्म देता है तो फिर इनइक्वलिटी नहीं देता है, इनइक्वलिटी देगा तो सिलोगिज्म नहीं देगा। और कभी कभी ऐसा रहता है कि 2 मार्क के इनइक्वलिटी देगा तो 3 मार्क के सिलोगिज्म देगा।
राइट।
और उसमें भी कोडिंग डिकोडिंग भी अभी थोड़ा हार्ड आ रहा है। तो मेरा यही कहना रहेगा कि जब आप मॉक देते हैं, कोई भी बच्चा अगर मॉक दे रहा है तो उसमें जैसे practice mock का ही मैंने मॉक शुरुआत से ही लिया है, practice mock से ही मैंने शुरुआत से उसकी प्रैक्टिस, जैसे बेसिक का एक सोर्स से मैंने पहले अपना बेसिक पूरा क्लियर किया, फिर सेक्शनल practice mock का दिया, फिर 100 मार्क की एक टेस्ट सीरीज में रोज देता था प्रीलिम्स की। तो उसमें कैसा रहता, थोड़े practice mock के क्वेश्चन थोड़े हाई लेवल के रहते हैं एक्चुअल प्रीलिम्स से, तो वो हेल्प करता है। तो जब आप रीजनिंग की बात करें तो जब आप कोडिंग डिकोडिंग में भी जब आप असल एग्जाम में देखोगे तो कोई कोडिंग डिकोडिंग में एक दो क्वेश्चन ऐसे रहते हैं कि उसमें आपको एक डेढ़ मिनट तक आपका समय उसमें चले जाता है। तो आपको पिक करना क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको पता रहना चाहिए कि मुझे कोडिंग डिकोडिंग में उस टाइम पे ये छोड़ना है, क्योंकि मुश्किल से 20 मिनट रहता है अपने पास। 20 मिनट में से भी वो देखने में 1-2 मिनट चले जाते हैं, 18 मिनट का पूरा खेल रहता है उसमें। 18 मिनट में आपको कम से कम अगर ibps po की बात करें तो आपको टारगेट आपका 22 से 25 के रेंज में आपको मार्क्स आने ही चाहिए कोई भी हालत में। तब जाकर के आपको एक भरोसा रहता है कि नहीं मेरा क्लियर हो जाएगा, नहीं तो नहीं। फिर जैसे मुझे ibps po 2023 में प्रीलिम्स में 70 मार्क्स थे, जब मैंने एग्जाम दे दिया तो मुझे पक्का पता था कि मेरा हो ही जाएगा। कट ऑफ फिर आपका नीचे जाए ऊपर जाए आपको कोई लेना देना नहीं है उससे। आपको पता है कि अगर मैं मॉक में इतना ऐसा ऐसा अपनी स्ट्रेटेजी के हिसाब से कर रहा हूँ, 22-25 उधर कर रहा हूँ, इंग्लिश में मुझे 22-23 मार्क मिल रहे हैं, मैथ्स में 18-20 मार्क भी मिल रहे हैं, तो मेरा हो रहा है। तो आप ये कॉन्फिडेंस अच्छा बिल्ड हो जाता है जब अपन एग्जाम जाते, एग्जाम दे करके आते हैं और अपने को पता रहता है कि अपना क्लियर हो रहा है, तो अपन उसी समय से मेंस की स्ट्रेटेजी अपन मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं। तो उसके वजह से अपने समय भी बचता है।
शुरू कर देते हैं।
नहीं तो नहीं, कोई कोई क्या होता है, मेरा जब मैंने स्टार्ट किया था मेरा प्री तो शुरुआत से ही निकलते ही रहता था। प्री के होने के बाद मैंने रिजल्ट की राह देखा था एक अटेम्प्ट में, और रिजल्ट आने के बाद 7-8 दिन मिले थे, तो उसमें प्रिपरेशन मेरा जीके पूरा छूट गया था, तो उसके वजह से जीके में कम मार्क की वजह से हुआ नहीं था।
अब कैसे स्टार्ट आपने जब किया तो क्वांट तो चलो आप साइड बाय साइड आप प्री और मेंस दोनों के लिए आपने प्रिपेयर किया होगा।
और रीजनिंग में, क्वांट में, सब सब्जेक्ट्स में, सब्जेक्ट वाइज अगर हम बात करें तो क्वांट से शुरू करते हैं।
मैम
क्वांट से आपकी चीज़ें कैसी रही? लाइक प्री मेंस डिफरेंट तरीके से प्रिपेयर किया, सेम टाइम पे किया, कैसे किया आपने?
नहीं मैम, मैंने तो सेम टाइम पे किया। मैंने एक पहले अपना जो भी रहता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में, जैसे आपका जो ये एवरेजेस हो गया, जो भी ये सेक्शन है अलग से सेक्शन, क्या बोलते हैं इसको, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का ये क्या सेक्शन बोलते हैं उसको, जो एवरेजेस रहता है, एलिगेशन मिक्सचर रहता है, उनका section.
आपने सारे topics basically average, profit loss, सिंप्लीफिकेशन में सीरीज हो, सारे आपने टॉपिक्स कवर किए।
हाँ, प्रॉफिट लॉस हो गया, सीरीज नंबर सीरीज हो गया। हाँ, मैंने तो पहले एक सोर्स पकड़ा, सोर्स से पूरे बेसिक्स अपने क्लियर कर लिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखा फिर प्रीलिम्स के और मेंस के। फिर वहाँ से मैंने जो practice mock का था, practice mock के पूरे सेक्शनल, पहले तो हर इसके practice mock में ये अच्छा है कि सेक्शनल रहता है, प्री का अलग और मेंस का अलग। तो पहले मैंने पूरे सेक्शनल दिए। सेक्शनल में फिर मेरा एक रहता था एवरेज कि मेरे को प्रीलिम्स में 25 प्लस मॉक में होना चाहिए करके मेरे मार्क्स रीजनिंग में, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में। इंग्लिश में तो मेरा पहले से ही अच्छा ही था, तो मेरे को 23 के ऊपर ही मिले, कभी मैं 23 के नीचे नहीं गया इंग्लिश में। और मेंस में ये स्ट्रेटेजी रहती थी कि मैं कभी मेंस की मॉक सॉल्व करता ही नहीं था, मैं उसको सिंपली मतलब दे देता था, क्लिक कर देता था, 0 मार्क मिलते थे उसमें। तो मैं पहले पूरा क्वेश्चन 2-3 बार लगा लेता था, एक बार पूरे लग गए क्वेश्चन कि
तो प्री के टाइम से ही आप प्री तो देते थे, उसके साथ आप मेंस भी अटेम्प्ट करते थे, पर्टिकुलर सेक्शन 1।
मैं हाँ, मेंस के सिर्फ, लेकिन मेंस का मैं फुल फुल मॉक नहीं दिया कभी प्रीलिम्स के पहले, लेकिन मैं सेक्शनल पूरे कवर करके रख देता था। सेक्शनल कवर होने के बाद जैसे रिजल्ट आया।
practice mock में
हाँ, practice mock में सेक्शनल अलग से रहता है।
या आपको सेक्शनल अलग से आपको जो मिलते हैं वो उसने आपकी बहुत हेल्प की, मॉक्स में आपकी बहुत हेल्प आपको मिली। रीजनिंग पे आई, हाँ हाँ बताइए।
हाँ, क्योंकि मैं पहले से। हाँ, बोलिए बोलिए।
रीजनिंग पे आए तो रीजनिंग कैसा रहा आपका, लाइक कितना हर्डल्स फेस किया आपने रीजनिंग में, या फिर जिस हिसाब से पैटर्न चेंज हुआ है सभी सब्जेक्ट में हुआ है, बट मेजरली अगर रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग प्री और मेंस में कैसा रहा, कैसे आपने टैकल किया?
रीजनिंग में तो
एंड थोड़ी टाइम पहले आपने बोला था कि what to choose is very important, कि क्या क्वेश्चन पिक करना है, क्या क्वेश्चन का आंसर करना है, वो उस टाइम पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो how do you choose, आपने कैसे पर्टिकुलर क्वेश्चन को छोड़ना है, नहीं छोड़ना, वो आपकी स्ट्रैटेजी क्या रही चूज करने की? और जब आपने रीजनिंग स्टार्ट की तो क्या आपने रीजनिंग में भी सेक्शनल लगाए practice mock के, क्या आपने मॉक दिए, कैसे प्रिपेयर किया आपने रीजनिंग को?
रीजनिंग के वही मैम, फिर से मैं बोलना चाहूँगा कि पहले आप सबसे पहले प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लीजिए। जब मैंने रीजनिंग के चालू किया था तो मैंने पीओ का जो प्रीवियस ईयर उसको उठा करके भी नहीं देखा था, क्लर्क से मैंने शुरुआत की क्योंकि वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। जब आप रीजनिंग का question previous year question paper choose करोगे तो आपको पता चलेगा सर्कुलर जो रहता है अरेंजमेंट, उसमें वो एक ही डायरेक्शन के देते हैं उस समय, और फिर वो आउटर इनसाइड वगैरह जो रहता है वो पीओ में, पीओ के प्री में आता है।
वो धीरे धीरे लेवल, राइट,
हाँ, तो अगर आप सर्कुलर हो या स्क्वायर हो या जो भी हो, इनसाइड का आता है, इनसाइड जो सर्कुलर में अरेंजमेंट रहता है या स्क्वायर अरेंजमेंट रहता है, या जो भी प्रीलिम्स लेवल के जो पजल रहते हैं वो एक इजी रहते हैं, वो बेसिक लेवल के रहते हैं। तो मेरा कहना यही रहेगा कि आप पहले वो बेसिक लगा लो, ये मत सोचो कि ये क्लर्क है या कोई कोई लोगों का रहता है कि क्या क्लर्क का देंगे, पहले पीओ का ये लगा करके देखते।
पहले आप वहाँ कॉन्फिडेंस ले लो, फिर आपको लाइक एक सीढ़ी जब चढ़ोगे उसके बाद दूसरी पे कदम रख पाओगे।
हाँ हाँ।
You mean to say that, right?
अगर आप क्लर्क के मॉक में ही अगर आप 80 प्लस स्कोर कर रहे हो तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं, हाँ मैं पीओ अभी कर सकता हूँ, अभी मैं मतलब उसके काबिल हूँ, मतलब मैं पीओ के मॉक देने के काबिल हूँ और पीओ में मैं प्री तो क्लियर कर ही सकता हूँ।
नहीं ना पा रही। हाँ।
तो मतलब वहां से वो बेसिक से बेसिक बहुत हेल्प करते हैं आपके क्लर्क के, जैसे सर्कुलर अरेंजमेंट हो गया।
अगर आप बेसिक ही नहीं करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम इन that,
हाँ, बहुत प्रॉब्लम होगी क्योंकि अगर आप पीओ पे ही लगाना चालू करोगे क्वेश्चन तो आपको तो एक तो आउटसाइड इनसाइड समझेगा नहीं पहली बात तो।
डिमोटिवेट हो जाओगे आप, प्लस क्वेश्चंस देख,
हाँ डी, और ऐसा हो सकता है कि आप छोड़ भी दो कि नहीं जम रहा है मेरे से ऐसा, मतलब शुरुआत में ही डिमोटिवेशन आ जाता है।
राइट, हाँ,
उससे अच्छा आप आरआरबी क्लर्क से शुरुआत करो, आरआरबी क्लर्क के पजल वगैरह लगाना चालू करो, फिर उसके बाद आईबीपीएस क्लर्क, एसबीआई क्लर्क, थोड़ा थोड़ा डिफिकल्टी लेवल जैसे बढ़ते रहता है। ibps po के लगाओ, फिर ibps po में आपकी थोड़ी टाइमिंग, मैं शुरुआत किया तो मेरे 20 मिनट में 10 या 12 मार्क ही आते थे, धीरे धीरे 15, 18, 20, फिर 25, 25 के।
वो लेवल बढ़ता रहता है, आपका लेवल बढ़ता रहता है और आप अपने लेवल के साथ साथ मॉक्स का लेवल भी जब बढ़ाते हो, क्लर्क आरआरबी से फिर then clerk फिर पीओ, तो इस तरह आप अपना लेवल प्लस जो मॉक का लेवल है वो दोनों बढ़ाते हो, तो this will help.
हाँ हाँ, पीओ हाँ। और और एक समय एक, हाँ एक समय ऐसा आता है कि मतलब वो इतना इजी हो जाता है कि मतलब आग बिना देखे भी अपन कर सकते हैं। मैं ये यहाँ तक बोल, इतनी प्रैक्टिस हो जाती है अगर आप वहां से आपके बेसिक स्ट्रांग होंगे तो मतलब अच्छे लेवल की आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, मेरा ये कहना है।
Concepts you mean to say जो होते हैं, जब आप इतनी प्रैक्टिस कर लेते हो तो कंसेप्ट्स बिल्कुल आपके क्लियर होते हैं एंड आंखों के सामने होते हैं एंड क्वेश्चन आता है और आप जस्ट अप्लाई करके ग्लोबली you से कि this is the answer.
और हाँ, और और तभी आपको पता चलता है कि वहाँ पे एंड टाइम पे 20 मिनट में आपको क्या पकड़ना है और क्या फिर मतलब स्किप करना है, उसी समय आपको पता चलता है।
राइट,
जैसे कोडिंग डिकोडिंग में भी अभी उनका लेवल चेंज हो गया है, पहले बस सिंगल सिंगल लाइन के मिलते थे पीओ में भी, लेकिन अभी कोडिंग डिकोडिंग में भी वो तीन चार उनके ऐसे लेवल बन गए।
राइट,
उसमें से आपके दो क्वेश्चन ऐसे रहेंगे कि उसमें 1 मिनट के ऊपर आपको समय लगेगा। आप वहाँ पे 1 मिनट नहीं लगा सकते, आपको पता है कि 30-40 सेकंड में मेरा एक क्वेश्चन होने को ही होना। तो वो स्किप करने में वहाँ पे आपकी प्रैक्टिस हेल्प करती है आपको।
जब आप मॉक्स लगाएंगे, जब आप सेक्शनल देंगे, तो ये चीजें आपको पता चलेगी।
हाँ,
इंग्लिश, आपने कहा इंग्लिश आपकी अच्छी थी, तो ज्यादा डिफिकल्टी नहीं हुई आपको इंग्लिश में?
यस मैम। हाँ मैम, वो उसमें जैसे अभी practice mock ने तो एक अच्छा चालू किया कि एक दो के एडिटोरियल वगैरह आ जाते हैं। मैंने शुरुआत किया तो तब ऐसा नहीं था, लेकिन अभी इस साल तो मेरे को मुझे हेल्प हुई, उससे आपकी वोकेबलरी बिल्ड हो जाती है। उसमें कैसा है, आप पहले मेरा ये कहना है कि जो 5 मार्क का जो स्कोरिंग टॉपिक है, जैसे एरर के हो गया, वो पीओ या क्लर्क में बहुत ईजी आता है, वो गेनेबल है, वो बच्चे मेरे हिसाब से वो छोड़ते हैं। तो आप ये करिए कि पार्ट्स ऑफ स्पीच जो रहती है, अपनी आर्ट जो रहती है, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव, जो भी एडवर्ब वगैरह है, वर्ब हो गया, ये आप में इसके ऊपर आपकी कमांड होनी चाहिए।
राइट, राइट, और हाँ, आर्टिकल।
आर्टिकल्स हो गया, इसके ऊपर आपने कमांड कर ली। एसपी बख्शी एक करके, एसपी बख्शी बुक है, उससे उसके अगर आप क्वेश्चन लगा ले एक एक दो बार, तो आपकी ऑटोमेटिकली प्रैक्टिस हो जाएंगी प्री और मेंस की।
राइट।
तो मेरा कहना यही है। और कॉम्प्रहेंशन के लिए, कॉम्प्रहेंशन भी अभी 15 मार्क 15-20 मार्क का आ ही जाता है प्री और मेंस में। और मेंस में तो मैक्सिमम कॉम्प्रहेंशन के ऊपर ही पूरा खेल है। तो कॉम्प्रहेंशन के लिए आप एक प्री का कॉम्प्रहेंशन जो फ्री फ्री मिलता है practice mock में, फ्री फ्री क्विजेस रहती है। आप कुछ नहीं करना है, आपको दो कॉम्प्रहेंशन और एक मेंस लेवल का कॉम्प्रहेंशन रोज देना है, उससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और बाकी सब तो जो कहते हैं कि मतलब इंग्लिश मूवीज हो गया, ये इंग्लिश मूवीज हो गया, या जो आपकी
फिर आपने द हिंदू की बात की, तो द हिंदू में जो
हिंदू की बैक, या कोई भी एक नॉवेल, अगर आपको नॉवेल पढ़ना पसंद है तो ये सब आप एक्स्ट्रा का कर सकते हैं। मैं तो एक्स्ट्रा का ही बोलूंगा। अगर आप मॉक मॉक और ये पार्ट्स ऑफ स्पीच वगैरह मतलब ग्रामर के ऊपर थोड़ा ध्यान देंगे और मॉक के ऊपर ध्यान देंगे रोज दो प्री लेवल की और एक मेंस लेवल की, तो आपका इंग्लिश ऑटोमेटिकली अच्छा सुधर ही जाएगा। और आपको मेंस में वो 20 मार्क के ऊपर और प्री में तो 22-23 मार्क के ऊपर आ ही जाएंगे मेरे हिसाब से।
राइट। तो जीए पे शिफ्ट करते हैं। What about GA? आपने थोड़े टाइम पहले कहा था कि जीए आपने प्री में नहीं पढ़ी थी, तो मेंस में आपको डिफिकल्टी हुई, तो इस बार जब आपने एग्जाम्स निकाले तो क्या स्ट्रेटजी
हाँ वो मैं मेरे मेरे फर्स्ट अटेम्प्ट में तो मैम जीए के लिए कोई भी एक स्टैंडर्ड सोर्स हो गया, practice mock का भी है सोर्स अच्छा ही है। जैसे practice mock का आपको पढ़ना है आप पढ़ सकते हो, करियर क्लाउड्स का है, मतलब बहुत सारे सोर्सेस है। तो आप कोई भी एक स्टैंडर्ड सोर्स ले लीजिए।
थी? आप मंथली आपको, वीकली आपको क्विजेस मिल जाती हैं।
हाँ, मतलब डेली डेली उनके जो 30-40 क्वेश्चंस आते हैं उसको थोड़ा रटने की कोशिश कीजिए, क्योंकि बहुत सारा डाटा आप रटोगे तो थोड़ा अच्छा ही रहेगा मेरे हिसाब से।
का मिल डिटेल एक्सप्लेनेशन होती है तो आपने वो भी पढ़ी होगी, सारी चीजें देखी होगी।
उसमें ये मत सोचिए कि हाँ हाँ, जो उसमें इंटरनेशनल अफेयर्स वगैरह के क्वेश्चन जो आपके मेरे हिसाब से थोड़ा ये तो ठीक है, करंट अफेयर्स तो ठीक है, लेकिन आप मेरे हिसाब से जो ये गवर्नमेंट्स की जो स्कीम्स निकलती हैं आजकल, उसके बहुत सारे क्वेश्चंस अभी प्री और मेंस में डाल रहे हैं, पहले नहीं डालते थे, लेकिन ये 2 साल से मैं देखा हूँ कि जो गवर्नमेंट्स की स्कीम है जितने भी है, मिनिस्ट्री ऑफ स्टील की हो गया, फाइनेंस की हो गया, या रिजर्व बैंक के जो भी गाइडलाइंस वगैरह निकलती रहती है, जैसे उद्गम, जैसे अभी अनक्लेम्ड डिपॉजिट के ऊपर एक क्वेश्चन आया था, तो ऐसे ऐसे हाँ, उद्गम पोर्टल के ऊपर वगैरह जो ये नई नई स्कीम आती रहती है, तो उसका थोड़ा थोड़ा ध्यान से पढ़ लिया अपन ने, तो ऑटोमेटिकली वहां से एक दो क्वेश्चन तो अपने को मिल ही जाते हैं।
राइट, एकदम पोर्टल लॉन्च किया था आरबीआई
लेकिन जीए ऐसा एक सेक्शन है जो अनप्रिडिक्टेबल है।
ने। राइट।
आईबीपीएस क्लर्क में मेरे को आईबीपीएस क्लर्क में मुझे बहुत अच्छे मार्क्स मिले उसमें, 23-24 तक मिले। लेकिन ibps po के इसमें वो जीए सेक्शन ऐसा अनप्रिडिक्टेबल आ गया था कि 11-12 मार्क के लिए मैं उसमें ले पाया। तो एक स्टैंडर्ड सोर्स लीजिए, और मेरे हिसाब से जो practice mock के जब आप 10 मॉक रहते हैं practice mock में, या फिर कोई भी मॉक आप दे रहे हैं, तो उसमें 10-12 मॉक तो मेंस के रहते ही है। जो वहाँ पे जब आप,
मॉक्स होते हैं, क्विजेस होती हैं, मंथली पीडीएफ आती है, वीकली पीडीएफ्स होती हैं, 500 प्लस की पूरी पीडीएफ होती है जो एग्जाम से पहले हर बच्चे
हाँ वो 5 एंड हाँ जीए के वो मतलब 10 दिन पहले practice mock वाले वो जीए के 500 क्वेश्चंस जो रहते हैं, वो एक मतलब एग्जाम के आधे घंटे पहले वो रिवीजन के लिए यूज कर सकते हैं अपन। वो रिवीजन के लिए बेस्ट है, क्योंकि जो वन वन लाइनर क्वेश्चन कभी कभी आ जाते हैं, वहां से ही निकल जाते कभी कभी वो। तो 3-4 मार्क्स तो मतलब आप बैठे बैठे मतलब आधे घंटे के अंदर ही हाँ रिवाइज करके वहाँ पे आपको याद ही रहेगा ना आधे घंटे में क्या भूलोगे आप।
वो कर सकते
तो एग्जाम जाते वक्त अगर आधे घंटे पहले अपन ने 500 क्वेश्चन फास्ट वे में रिवाइज कर लिए, तो वहाँ पे अपने को तो बेनिफिशियल ही होगा वो वहाँ पे।
हैं।
तो जीए के लिए मैं यही बोलूंगा, जैसे आपने एक स्टैंडर्ड सोर्स लिया, 4 महीने के जीए आपने सफिशिएंटली अच्छे से कर लिए, उसके बाद practice mock के जो 10 मॉक रहते हैं, 10 मॉक अपने मेंस लेवल के दे दिए, उसमें जो 40-40 या 50-50 क्वेश्चन रहते हैं, उसको मेरा ये कहना रहेगा स्टूडेंट्स को कि आप वो जो क्वेश्चन है वो 3-4 बार रिवाइज कर लीजिए, मतलब एग्जाम के पहले वो वहां से, क्योंकि वो जो भी मॉक टेस्ट बना रहे हैं अभी भी उनको भी पता है कि वो लेवल क्या आने वाला है। तो वो भी जैसे आरबीआई के अगर क्वेश्चन बना रहे हैं तो वो भी 3-3 तीन तीन लेवल के क्वेश्चन बनाने, मतलब तीन तीन, मतलब 1 2 3 करके ऑप्शंस क्रिएट करो, चूज करो, only one, only two, only three, ऐसे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वो बना रहे हैं।
राइट, डेफिनेटली। कोशिश यही रहती है कि आपको जो मॉक में आपको जो लेवल दिख रहा है, आप जब मेन एग्जाम में बैठ रहे हैं तो आपको कठिनाई का सामना ना करने पर ना पड़े, आपको ऐसा ना लगे अरे ये दिया नहीं, ये तो किया नहीं, ये तो पढ़ा नहीं, आपको ऐसा लगे ये तो करा था हमने, ये तो मॉक में देखा था, ये तो पढ़ा था।
हाँ थोड़ा, हाँ
इसी तरीके से हमें मॉक में भी मिला था और अभी भी ऐसा मिलता है।
हाँ पर
तो इंटरव्यू की बात करें या हाँ, जीके के बाद अगर अब इंटरव्यू की बात करें तो इंटरव्यू में कैसे आपको मॉक इंटरव्यू आपने दिया था, राइट, practice mock का, तो कैसे आपको?
हाँ थोड़ा सीमित से, हाँ बोलिए। practice mock का मैंने मॉक इंटरव्यू ले लिया था, और पहले ये आपने ही लिया था मेरा, वो दो मैम थे अलग, पहला मॉक जो लिया था, और एक सर ने लिया था एसबीआई के जनरल मैनेजर में सेकंड मॉक। तो क्वेश्चन क्वेश्चन जो थे वो तो कभी कभी कैसा रहता है कि वही आपने जो पूछा वो वहाँ पे पूछ लेंगे, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि ना पूछे। लेकिन जब आप मॉक, हाँ, जब आप दो तीन मॉक दे करके जाते हो तो वहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस लेवल बूस्ट हो जाता है।
वो स्टूडेंट चीजें चेंज होती
नहीं अपने को एग्जाम के एक दो घंटा, मतलब एग्जाम के दिन, इंटरव्यू के दिन ऐसा लगता है कि नहीं हाँ मैं दे करके आया हूँ, मैं अभी कॉन्फिडेंस में हूँ, मेरा फ्लो फ्लो में अच्छा जाएगा। तो इंटरव्यू के दिन ऐसा कभी कभी होता है कि आपका शुरुआत में इंटरव्यू हो जाए, लास्ट में इंटरव्यू हो। लास्ट में शुरुआत में इंटरव्यू हो जाए तो इंटरव्यू पैनल 10 से 15 मिनट इंटरव्यू लेता है।
हैं।
लास्ट में अगर आपका इंटरव्यू हुआ तो वो 3-4 मिनट में आपका इंटरव्यू खत्म कर देते हैं।
डेफिनेटली।
तो मेरा यही कहना रहेगा कि वो एक्सपीरियंस लोग हैं, उनको पता है कि आपको कितने मार्क्स देने हैं। बस आप थोड़ा कॉन्फिडेंस लेकर के जाइए अपना, थोड़ा दो तीन मॉक्स लेकर के जाइए जो भी इंटरव्यू के पहले है। कोई भी एक स्टैंडर्ड इसकी practice mock की तो मतलब मैंने practice mock की दिया था, तो मैं तो कहूँगा कि आप इसकी भी ले सकते हैं, मतलब आपकी मर्जी, जो भी आपको लेना है लीजिए, लेकिन आप पहले मॉक्स दे करके जाइए इंटरव्यू के पहले।
जैसे हम एग्जाम देते हैं तो एग्जाम टाइम पे हमें हम मॉक देते हैं तो हमें पता चल जाता है कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, कौन सा करना है।
होता क्या है, हाँ
अब जब हम मॉक इंटरव्यू लेते हैं और बैठते हैं तो उसी तरह से हम जब रियल इंटरव्यू में बैठते हैं तो वहां पे भी वो लोग बहुत सारी चीज जज करते हैं।
हाँ वो इंटर
जब आपने भी इंटरव्यू दिया होगा तो आपके लिए भी कुछ सजेशंस हमारी तरफ से रही होंगी कि आप घबराइए मत या आप बात कीजिए या वैसे ही कीजिए।
जैसे, हाँ, और आपका एक सजेशन ऐसा था, एक मैम ने मुझे पूछा था कि फाइनेंस कमीशन के बारे में आपको क्या है, तो मैंने प्लानिंग कमीशन का आंसर दिया था। तो वो मैम मैम का मेरे को वापस सजेशन अच्छा रहा लगा कि मतलब आपको अगर आप 100% आप श्योर हो तो आप बोलिए, अगर आप 100% श्योर नहीं हो तो उनसे पूछिए कि मतलब can I guess, अगर ऐसा करके थोड़ा उनसे पूछिए।
या तो
तो अगर वो हाँ बोलते हैं तो ठीक है, नहीं बोलते हैं तो आप बोले I don't know. तो वो मेरे को सजेशन अच्छा लगा था। उद्गम पोर्टल के समय मैंने वैसा ही मेरे को उस समय ध्यान में नहीं आया था कि ये अनक्लेम डिपॉजिट के ऊपर रहता है करके। तो मैंने उनको सीधा बोल दिया था कि सर I don't know. तो उन्होंने बस मतलब उन्होंने ज़्यादा पूछा नहीं उसके बारे में, उन्होंने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा।
वहाँ पे फिर रूल्स आते हैं, आप अगर गलत जवाब देते हैं, जैसे तब आपने किया होगा और हमने आपको समझाया होगा कि नहीं ऐसा नहीं करना है, तो जब आप गलत जवाब दोगे तो पैनल मेंबर्स आपको नहीं छोड़ने वाले। They will कि आपने गलत जवाब दिया है तो आपसे 10 क्वेश्चन और उसके बाद आपका इंटरव्यू खराब है, मतलब you can't do anything after that.
उसके वो उस उसके ऊपर ही वो 10-15 क्वेश्चन और से पूछ लेंगे। तो आपका मतलब समझ लो कि आपको मुंबई जाना है तो आप कोलकाता पहुंच जाओगे डायरेक्ट। तो इस टाइप का वो माहौल रहता है वहाँ पे।
<chuckles> Direct.
और जब ऐसा नहीं कि सीनियर लोग बैठे रहते हैं पूरे 5-6 जन पैनल में रहते हैं, तो उनको पता है वो क्या पूछ रहे हैं, उनको क्या समझ में आ रहा है, उनका आपका उनकी रीडिंग अच्छी रहती है आपकी चेहरे वगैरह की, मतलब पूरी बॉडी लैंग्वेज उनको पता है कि इसको कहाँ पे फंसाना है, वो फंसाने की कोशिश करेंगे आपको।
Body language is the main thing, और बॉडी लैंग्वेज से ही बहुत सारी बातें वो पता लगा।
Yes ma'am.
तो coming to the next part, क्या एडवाइस आपकी तरफ से रहेगी जो एस्पिरेंट अभी प्रिपेयर कर रहे हैं एंड वो एस्पिरेंट जो जल्द से जल्द एक जॉब लेना चाहते हैं, एक क्या I pray कि जैसे आपके पास अभी काफी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, आपको चूज करना है कि आपको कहाँ जाना है, ऐसे ही सबके पास आपकी तरह अपॉर्चुनिटीज हो कि उन्हें कहाँ जाना है, तो उसके लिए क्या एडवाइस आप देना चाहेंगे कि क्या करना चाहिए बच्चों को ताकि वो भी आपकी तरह सक्सेस पा सकें?
Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. मैम जैसे ग्रेजुएशन होता है तो अभी जैसे अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा हो गया है। तो मेरा ये कहना है कि आपको लगता है कि आप ठीक है कि आप आईएएस या एमपीएससी हो गया या आईएएस की एग्जाम, यूपीएससी हो गया, सबको लगता है कि नहीं मुझे ये क्लियर करना है।
यस।
आप भले ही दीजिए, एक साल या 2 साल दीजिए, एक अटेम्प्ट या दो अटेम्प्ट दीजिए, लेकिन आप उसी में ही मतलब एकदम फोकस ना करते हुए अदर चीज़ों पे भी एग्जाम के तरफ मुड़े, जैसे एसएससी हो गया, बैंकिंग हो गया, पीएसयू की एग्जाम हो गया। एक बार आप यहाँ पे आप मुड़ते हो, आपको पता चला कि नहीं हाँ मैं मॉक में अच्छा कर रहा हूँ, मुझे लगता है कि मेरा हो जाएगा इसमें सिलेक्शन, तो डेफिनेटली आपका होगा। और थोड़ा पेशेंस रखिए। ये मेरा भी थर्ड अटेम्प्ट था ibpspo IBPS clerk का, तो मुझे लगता था, लेकिन मुझे पता था कि मेरा इसमें हो ही जाएगा करके। कोरोना के बाद अगर मुझे भी बहुत डिफिकल्टी फेस सिचुएशन फेस करनी पड़ी, फैमिली की हो गया, सबके जीवन में कुछ ना कुछ चलते रहता है।
कुछ चलता ही।
पेशेंस, सिर्फ पेशेंस रखिए। और जो अपना काम है, जैसे रोज एक सेक्शनल मॉक हो गया, एक मॉक हो गया, प्री लेवल की या मेंस लेवल की, प्री लेवल की रोज एक सेक्शनल मॉक दीजिए, कोई भी एक सब्जेक्ट की रीजनिंग की हो गया, या मैं एक मॉक फुल मॉक दे दीजिए मतलब रोज। और मेंस लेवल की प्री के पहले सेक्शनल मॉक आप कवर कर लीजिए, हफ्ते में एक बार दीजिए, 2 हफ्ते में एक बार दीजिए, लेकिन कवर कर लीजिए, सेक्शनल तभी कवर कर लीजिए, मेरा ये कहना है। उससे क्या होगा कि आपका बूस्ट हो जाएगा और आपको लगेगा नहीं मैंने पढ़ाई करके रखी है, मतलब मेरी पढ़ाई वहाँ नहीं जाएंगी करके। तो आप इस वे से जाइए। और मेरा ये कहना रहेगा कि बिलीव कीजिए खुद के ऊपर। अगर मेरा हो रहा है तो दूसरे आप लोगों का भी होगा, मेरा यही कहना है। मतलब टेंशन मत लीजिए, आराम से हो जाता है, हो जाता है।
मतलब आप कंसिस्टेंट रहेंगे, आप डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करेंगे, डेली बेसिस पे पढ़ेंगे, आप डेली रूटीन फॉलो करेंगे, तो आप जरूर सक्सीड होंगे डेफिनेटली, राइट।
हाँ,
तो क्या प्लान्स हैं आपके अब?
yes ma'am, yes ma'am.
आरबीआई ग्रेड भी देना है या कोई और एग्जाम, या अभी यहीं ठहरना है, क्या करने के प्लान्स हैं आप?
मैम अभी तो मैं एमएसटीसी का इंटरव्यू का प्रिपरेशन कर रहा हूँ। साथ साथ में अभी मैं सोच रहा हूँ कि आरबीआई का जो भी नोटिफिकेशन आएगा उसके हिसाब से मैं उसकी पढ़ाई चालू करूंगा। मतलब मैंने प्री करंट अफेयर्स वगैरह तो पूरा करके रखा हूँ, बस अभी उसका मेंस जो है, मेंस का मैं कैसे स्टार्ट करूँ, क्या सोर्सेज से स्टार्ट करूँ, वही सोच रहा हूँ। तो यही चल रहा है अभी। और एमएसटीसी का जो इंटरव्यू का है उसका मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ।
तो all the best for your preparation. आप पीएसयू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I pray कि आप इसमें भी सक्सीड करें, इसमें भी आपको सफलता प्राप्त हो। And many many congratulations to you once again. आपने काफ़ी सारे एग्जाम्स निकाले हैं। ये थे हमारे साथ तोशीर नंदकिशोर शिंदे जी। एंड जैसा कि मैंने शुरू में भी बताया था, इन्होंने ibpspo, IBPS clerk and 2 PSU exams निकाले हैं। तो बहुत सारी उपलब्धियां हैं इनके हाथों में और बहुत सारी आनी बाकी हैं। आपके हाथों में भी काफ़ी सारी उपलब्धियां आ सकती हैं। थोड़ी सी guidance and practice, basically daily अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी इनकी तरह जो है एक दिन सक्सेस पा सकते हैं। So this was it with our interview. So thank you so much and very very all the best to you. Congratulations and all the best for the exam.
Thank you, thank you ma'am, thank you, thank you.